हेलो चिल्ड्रन, कुसुम मैम के लाइन क्लास में आपका स्वागत है। प्यारे बच्चों, आज हम पांचवी कक्षा के विषय परिवेश अध्ययन का पाठ 21 कपालमोचन एक सांस्कृतिक धरोहर को अच्छी तरह से पढ़ना भी सीखेंगे और इसमें जितने भी क्वेश्चंस आएंगे उनको लिखना भी सीखेंगे। सभी बच्चे वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक पूरी देखें ताकि ये लेसन आपको अच्छी तरह से समझ में भी आ जाए और पढ़ना भी आ जाए। बच्चों, लेसन को पढ़ना बेहद ज़रूरी होता है क्योंकि अगर हम एक बार लेसन को समझ कर पढ़ लेते हैं तो उसमें से चाहे जो भी क्वेश्चन हमसे पूछ लिए जाए हम सभी क्वेश्चंस के आंसर इजीली दे सकते हैं। और अगर हम लेसन को अच्छी तरह से नहीं पढ़ेंगे तो फिर हमें क्वेश्चंस के आंसर नहीं आएंगे और एग्जाम में भी कम मार्क्स आएंगे। तो देखिए, एक और बात है, अगर आप अभी तक मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल online study hub को सब्सक्राइब भी कर लीजिए, साथ में दिए बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिए। तो देखिए, अब शुरुआत करते हैं हम पाठ 21, कपालमोचन एक सांस्कृतिक धरोहर। मेले की तैयारी। आरती के कदम खुशी से जमीन पर नहीं टिक रहे थे। आज उसके चाचा चाची जो आने वाले थे। चाचा चाची के साथ गिन्नी दीदी और छोटू भैया भी आएंगे। फिर वे सब मिलकर हर साल की तरह कपालमोचन मेला देखने जाएंगे। तो यहाँ पर देखो बच्चों, ये एक दृश्य दिखा रखा है, कहाँ का है पता है? ये कपालमोचन मेले का है। और ये कपालमोचन मेला कहाँ लगता है पता है? हाँ, ये यमुनानगर में लगता है। ठीक है, यमुनानगर जिले में, हरियाणा के यमुनानगर जिले में जो है वो लगता है। अब आगे अब बताओ, क्या तुमने कोई मेला देखा है? यदि हाँ तो कौन सा? तो बच्चों, अगर आपने अगर कोई मेला देखा है तो आप कह सकते हैं हाँ, और अगर कौन सा मेला देखा है तो उसका नाम भी आपको बताना है। जैसे मान लो आपने यमुनानगर का कपालमोचन मेला देखा है तो ऐसे लिख सकते हैं कि मैंने हरियाणा के यमुनानगर जिले में लगने वाला कपालमोचन मेला देखा है। आगे है, तुम मेले में किसके साथ गए थे? तो ये बताना है बच्चों आपको, आप अपने दोस्तों के साथ गए, आप अपने परिवार के साथ गए, मम्मी पापा के साथ गए, तो आपको ये बात खुद बतानी है। आगे है, तुमने मेले में क्या क्या देखा, क्या खाया? तुमने मेले में जो भी चीजें देखी ना बच्चों, वही बताना है। जैसे आपने, आप कह सकते हैं कि मैंने मेले में भिन्न भिन्न किस्म की हस्तशिल्प कलाएं देखी, और इस तरह से और भी जो भी कुछ देखा ना, आप वो सब कह सकते हैं। और आपने क्या खाया, जो कुछ भी वहाँ पर खाया, जैसे आपने कुछ जलेबी खाई या कुछ समोसा, कुछ कुछ भी खाया, वो आप उसका नाम ले सकते हैं। अब आरती आरती कहती है, दादाजी, चाचा जी कितनी देर में आएँगे? अब दादाजी कहने लगे, बस आने ही वाले हैं। आरती ने कहा, दादाजी, हम तो जगाधरी में रहते हैं, हमारे घर से कपाल मोचन कितनी दूर है? उसके दादाजी ने कहा, बेटा, यह स्थान जगाधरी शहर से लगभग सत्रह किलोमीटर दूर है। अब आरती ने कहा कि हम वहाँ तक कैसे जाएँगे? दादाजी, अब दादाजी ने कहा, वहाँ जाने के लिए सरकार द्वारा बहुत सी बसें चलाई जाती है, हम उन्हीं से जाएँगे। अब आगे है, पता करो और लिखो। क्या तुम्हारे गाँव, नगर, शहर में कोई ऐतिहासिक या पौराणिक स्थल या इमारत है? तो वो आपको यहाँ पर बतानी है बच्चों। अगर है तो फिर आपको लिखना है हाँ। हमारे शहर में कोई मान लो प्राचीन सरोवर है या कोई प्राचीन इमारत है तो उसका नाम यहाँ पर आप बता सकते हैं। आगे यदि हाँ तो क्या तुमने उसे देखा है? यदि आपने देखा है तो आप लिख सकते हैं हाँ मैंने उसे देखा है। अब यह किस अवस्था में है? तो उसकी अवस्था के लिए भी बताना है बच्चों कि वो उसकी अच्छी अवस्था है या उसकी अच्छी अवस्था नहीं है, जो कुछ भी है वो बताना है आपको। आगे इसने क्वेश्चन पूछा है, क्या इसे देखने के लिए बड़ी संख्या में लोग आते हैं? हाँ, अगर वो पौराणिक या ऐतिहासिक स्थल है, कोई इमारत है या कोई सरोवर है तो ज़रूर उसको देखने के लिए लोग भी आते होंगे। तो लिख सकते हैं हाँ, इसे देखने के लिए बड़ी संख्या में लोग आते हैं। क्या इसके रखरखाव के लिए उचित प्रबंध किए गए हैं? इसके रखरखाव के लिए तो अगर उचित प्रबंध किए गए हैं तो लिख सकते हैं हाँ, इसके रखरखाव के लिए उचित प्रबंध किए गए हैं। यहाँ पर आपको लिखना है। आगे पूछा इसने कि इसके विषय में कुछ लाइनें अपनी कॉपी में लिखो व उसका चित्र भी बनाओ। तो आप यहाँ जो है आपको ये काम खुद करना है, उसके विषय में कुछ लाइनें भी लिखनी है और उसका चित्र भी बनाना है, ठीक है। आगे क्या तुम्हारे आसपास किसी अन्य सरोवर में भी कुछ विशिष्ट अवसरों पर स्नान करने की प्रथा है? हाँ, आप लिख सकते हैं हाँ, अन्य कई स्थानों जैसे कपाल मोचन के कुंड में कार्तिक मास की पूर्णिमा को और कुरुक्षेत्र के ब्रह्म सरोवर में सूर्य ग्रहण के अवसर पर स्नान करने की परंपरा है। अब आरती ने कहा, लो चाचा जी, चाची जी भी आ गए। आरती बोले कि लो चाचा जी, चाची जी, यानी दोनों ही आ गए, चाचा जी, चाची जी भी आ गए। चाचा जी, चाची जी ने आरती को प्यार से गले लगाया। फिर वह गिन्नी दीदी व छोटू भैया को लेकर अपने कमरे में गई। वहाँ उसने मेले में जाने के लिए अपनी नई फ्रॉक व स्वेटर दीदी व भैया को दिखाए। मम्मी व चाची जी ने खाने की बहुत सी चीज़ें बनाई। चाचा जी व पिताजी मेले में जाने के लिए बस की टिकटें लेकर आए। अगले दिन सुबह पाँच बजे उठकर सभी मेले के लिए रवाना हुए। अब दादाजी दादाजी कहते हैं, इस मेले में हर साल लाखों लोग स्नान करने व मेला देखने आते हैं। इसलिए आरती, तुम, गिन्नी व छोटू हमारे हाथ पकड़कर रहना। अब आरती ने कहा, दादाजी, यह मेला क्यों लगाया जाता है? तो बच्चों, यहाँ पर देखो, अब उसके दादाजी बताएँगे कि मेला क्यों लगाया जाता है। दादाजी कहते हैं, बच्चों, हर साल कार्तिक मास की पूर्णिमा पर कुछ दिन पहले से इस मेले का आयोजन किया जाता है। कपाल मोचन एक पौराणिक स्थल है। इस स्थान का उल्लेख पुराणों तथा महाभारत में भी मिलता है। मान्यता है कि इस स्थान पर बहुत से हिंदू देवता, पांडव, गुरु नानक देव जी तथा गुरु गोविंद सिंह जी आए थे। माना जाता है कि यहाँ कार्तिक मास की पूर्णिमा पर स्नान करना पवित्र होता है। सर्दी के मौसम में कार्तिक स्नान से हमारा शरीर स्वस्थ व मज़बूत बनता है। गुरु नानक देव जी का जन्म दिवस होने के कारण यह दिन और भी शुभ व मंगलकारी माना जाता है। अब आगे है पता करो और लिखो। यहाँ पर देखो कुछ क्वेश्चन दे रखे हैं। पहला क्वेश्चन है, बाबा गुरु नानक देव जी कौन थे? तो उसका उत्तर होगा, बाबा गुरु नानक देव जी सिख धर्म के संस्थापक और पहले गुरु थे।
अब आगे है, उन्होंने क्या शिक्षाएँ दी? बाबा गुरु नानक देव जी ने लोगों को अंधविश्वासों के विरोध में जागरूक किया। उन्होंने प्रभु भक्ति करना, जरूरतमंदों की सहायता करना एवं ईमानदारी से काम करना सिखाया। अब आगे है गुरु गोविंद सिंह जी ने जी कौन थे? गुरु गोविंद सिंह जी कौन थे? गुरु गोविंद सिंह जी सिखों के दसवें और अंतिम देहधारी गुरु थे। तो बच्चों, आज इस वीडियो में केवल इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में इसका आधा पार्ट और भी रहता है, वो सब हम सीखेंगे। तो बच्चों, आज इस वीडियो में केवल इतना ही। हम फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बच्चों।